स्वागत है आपका हमारे चैनल YOGA education India में। विद्यार्थियों, जैसा कि हम घेरण्ड संहिता समझ रहे हैं, घेरण्ड संहिता में पांचवा उपदेश प्राणायाम पर है और इसमें आज हम समझेंगे, इस वीडियो के माध्यम से उज्जायी प्राणायाम को समझेंगे, शीतली प्राणायाम को समझेंगे और भस्त्रिका प्राणायाम को समझेंगे। और इससे पहले हमने दो प्राणायामों को समझ लिया था, सहित को समझ लिया था और सूर्यभेदी को समझ लिया था। तो चलिए इस प्राणायाम को हम समझते हैं, उज्जायी प्राणायाम को सबसे पहले समझते हैं। विद्यार्थियों, इस इतना आप समझाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा सरलतम व्याख्या में समझा दूँ ताकि आपको अच्छे समझ में आए और इतना ही नोट्स आपको तैयार करना है। सबसे पहले करना क्या है, इसकी विधि क्या है कि उज्जायी प्राणायाम की विधि महर्षि महर्षि घेरण्ड ऋषि बताते हैं कि दोनों नासिका से पूरक करते हुए श्वास को अंदर खींचना है और वायु को मुंह में ही रखना है। उसके बाद कंठ को संकुचित कर सूक्ष्म ध्वनि उत्पन्न करते हुए हृदय एवं गले से वायु को खींचना है। हृदय और गले से वायु को खींचना है, तभी तो ध्वनि निकलेगी ना। और इस वायु का योग पूरक के द्वारा खींची गई वायु से करना है। विद्यार्थियों, अब आपके मन में क्वेश्चन उठता होगा कि हृदय एवं गले से श्वास को कैसे खींचा जाए, क्योंकि जब आप नासिका से श्वसन कर रहे हैं तब श्वास तो पूरी अंदर जा रही है, उसके मुंह में रुकने का तो प्रश्न नहीं उठता है। लेकिन इस विधि में जो संकुचन क्रिया है, जिसमें कंठ को संकुचित किया जाता है और एक सूक्ष्म ध्वनि उत्पन्न करते हुए श्वास को भीतर लिया जाता है, उसे ही इन्होंने हृदय और कंठ में श्वास लेना कह दिया है विद्यार्थियों। तो आपने समझ लिया। अब चलिए इतना नोट्स तैयार किया, तब अब उतना मैंने समझा दिया, तब आपको ये बहुत अच्छे समझ में आएगा। इन्होंने अपने सूत्रों के माध्यम से क्या बताया कि नाक के दोनों छिद्रों से पूरक करके मुख में वायु को रोकें, फिर रेचक करके हृदय और गले द्वारा पूरक करके मुख में रोकें, फिर मुख से वायु को पूरी तरह निकाल करके और जालंधर बंध के साथ यथाशक्ति किंतु हठ पूर्वक नहीं कुंभक करते हुए वायु को अंदर रोकें। इसमें क्या क्या करना है, जालंधर बंध लगाना, तभी तो आवाज़ निकलेगी, ध्वनि निकलेगी। और ये भी बताया कि हठ पूर्व हठ पूर्वक नहीं करना है, यानी जो ज़बरदस्ती नहीं करना है, जितनी यथाशक्ति हो आप में, जितनी क्षमता हो उतना उतना ही करना है। और कुंभक करते हुए वायु को अंदर रोकना है, कुंभक करते हुए वायु को यानी कुंभक भी लगाना है। इतनी चीज़ें इसमें करनी है। तो आपने अच्छे से समझ लिया होगा इसकी विधि। अब विद्यार्थियों इसकी सिद्धि समझ लें।
कि उज्जायी कुंभक करके साधक जब कार्य सिद्ध करे, घृण ऋषि बताते हैं चंडकपाली राजा से कि उज्जायी कुंभक करके साधक जब कार्य सिद्धि करे, जो उज्जायी प्राणायाम करता है सिद्धि करे, सब कार्य सिद्धि करे। बताते हैं कि उज्जायी कुंभक करके साधक सब कार्य सिद्धि करे, जो उज्जायी प्राणायाम करता है उसे कफ संबंधी रोग, क्रूर वायु यानी उदावर्त, अजीर्ण, आमवत, क्षय, खांसी, ज्वर, प्लीहा वृद्धि आदि रोग नहीं होते हैं और वह बुढ़ापा और मृत्यु पर विजय पा लेता है। इसमें कितने लाभ बताते हैं, जो सब कार्य, सबसे पहले तो उस साधक के सब कार्य सिद्ध कर लेता है, सब कार्य सिद्ध हो जाते हैं जो यह प्राणायाम करता है, और उसे कफ संबंधी सभी विकार जो बीस प्रकार के बताए गए हैं वो सभी प्रकार के रोग दूर होते हैं। क्रूर वायु, उदार्त, अजीर्ण, आमवत, क्षय, खांसी, ज्वर, प्लीहा वृद्धि आदि रोग नहीं होते हैं और वह बुढ़ापा और मृत्यु पर विजय पा लेता है। इतना ज़्यादा इसमें लाभ है। जब इस कब मिलेगा, जब आप इसमें निरंतर अभ्यास करते करते इसमें सिद्धि प्राप्त कर लेंगे तब मिलेगा आपको। विद्यार्थियों, इसमें सावधानियां अलग से आप नोट कर लें, हालांकि इन्होंने नहीं बताया, इसमें थोड़ा यही बताया सावधानी कि हठपूर्वक नहीं करना चाहिए, लेकिन आप अलग से नोट कर लें। सामान्य मनुष्य के लिए, वो तो साधक के लिए बता रहे हैं कि जो व्यक्ति स्वभाव से बहुत अंतर अधिक अंतर्मुखी होते हैं, यानी जो बहुत अंतर्मुखी हों, उन्हें यह अभ्यास नहीं करना है। हृदय रोग से पीड़ित व्यक्तियों को उज्जायी के साथ बंधों एवं कुंभक का अभ्यास नहीं करना है, नहीं करना चाहिए। ये हुआ सावधानी। अब लाभ थोड़ा अलग से नोट कर लें विद्यार्थियों कि उज्जायी जो प्राणायाम शांति प्रदायक माना जाता है, उज्जायी प्राणायाम शांति प्रदायक माना जाता है तथा साथ ही यह शरीर के तापमान में वृद्धि भी करता है। योग उपचार में इसका उपयोग तंत्रिका तंत्र को स्वस्थ बनाने तथा मन को शांत करने के लिए किया जाता है। इतने सारे लाभ हैं विद्यार्थियों। और मेन इंपॉर्टेंट आप यह समझ लें कि उज्जायी प्राणायाम का अभ्यास किसी भी आसन में खड़े होकर, बैठकर या लेटकर किया जा सकता है। कभी भी आप इसको कर सकते हैं, लेकिन यह ध्यान रहे कि जिसको स्लिप डिस्क या कशेरुका संधि शोथ से पीड़ित जो व्यक्ति है, उज्जायी का अभ्यास वज्रासन या मकरासन में कर सकते हैं। तो इतना आपने अच्छे से समझ लिया उज्जायी प्राणायाम को। तो आगे चलते हैं, शीतली प्राणायाम को हम समझते हैं। जहाँ कहीं नहीं समझ में आएगा कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। चलिए शीतली प्राणायाम को समझें। शीतली प्राणायाम के लिए जीभा से धीरे धीरे वायु को अंदर भरें। अब जीभा से कैसे भरेंगे?
अभी मैं आपको आगे डिफाइन कर रही हूँ। शीतली प्राणायाम के लिए जीभा से धीरे धीरे वायु को अंदर भरें, फिर कुछ देर कुंभक करके वायु को दोनों नाक से निकालें। योगी को चाहिए कि वह कल्याणकारी शीतली प्राणायाम का नियमित अभ्यास करे। ऐसा करने से उसे अजीर्ण, कफ, पित्त संबंधी रोग कभी नहीं होते हैं। तो घेरण्ड ने क्या बताया कि शीतली प्राणायाम किससे करना है? आमतौर पर सभी लोग नाक से सांस लेते हैं ना, नासिका से के छिद्रों से सांस लेते हैं। तो शीतली प्राणायाम में जीभा से धीरे धीरे वायु को अंदर भरना है। तो किस प्रकार से आप भरेंगे? जीभ को बाहर निकाल कर उसे एक नली के सदृश बनाना है, नली जैसा बनाना है, उसको गोल कर लेना है जीभ को। उस नली के माध्यम से गहरी श्वास खींचकर उदर उदर को वायु से भर देना है तथा कुछ क्षणों के लिए ही कुंभक का अभ्यास करना है, ये बताया है। और इसमें जब इससे भरेंगे, जीभा से धीरे धीरे भरेंगे और कुछ देर कुंभक करेंगे, फिर वायु को दोनों नाक से निकालना है। भरेंगे जीभा से शीतली प्राणायाम से, लेकिन निकालना दोनों नाक से है, ये ध्यान रखें। और आगे बताते हैं कि योगी को चाहिए कि कल्याणकारी, इसको कल्याणकारी बताएं हैं शीतली प्राणायाम को, नियमित अभ्यास करें, यानी निरंतरता तो सभी अभ्यासों में रहना चाहिए। इसमें फोकस भी कर रहे हैं कि निरंतर अभ्यास करना चाहिए। ऐसा करने से उसे क्या क्या लाभ मिलता है? अजीर्ण, कफ सम, कफ और पित्त, ये ध्यान रहे कि इसमें दो प्रकार के कफ, वात पित्त कफ होता है ना दोस्त, तो कफ और पित्त संबंधी रोग कभी नहीं होते हैं। अजीर्ण और कफ पित्त संबंधी जितने भी रोग होते हैं वो कभी नहीं होते हैं शीतली प्राणायाम के द्वारा। विद्यार्थी इसको थोड़ा सा और अलग से नोट कर लें इसके लाभ सरलतम भाषा में, यानी सरलतम व्याख्या में, कि यह जैव प्रेरण एवं तापमान नियमन से संबद्ध मस्तिष्क केंद्रों को प्रभावित करता है। शीतली प्राणायाम यह जैव प्रेरण एवं तापमान नियमन से संबद्ध मस्तिष्क केंद्रों को प्रभावित करता है और इससे भूख प्यास पर नियंत्रण प्राप्त होता है और तुष्टि की भावना उत्पन्न होती है। यानी जब गर्मी वगैरह लगती है तो उसमें यह शीतली प्राणायाम कर लेना चाहिए। इससे अधिक प्यास नहीं लगती है अगर इसमें सिद्धि प्राप्त होती है। बेचैनी का अनुभव होता है तब अगर इस करने पर तब भी आराम मिलता है। यानी बेचैनी का अनुभव जो गर्मियों में बहुत ज़्यादा होना नहीं शुरू हो जाता है, अगर शीतली प्राणायाम करते हैं तो उसमें भी लाभ मिलता है विद्यार्थियों। और अधिक श्रम से शरीर में थकान अधिक देर तक नहीं रहती है अगर इसको करते हैं तो, वरन आंतरिक विश्राम की अवस्था अधिक देर तक बनी रहती है। यह रक्तचाप एवं पेट की अम्लीयता को कम करने में सहायक होता है। तो आपने अलग से नोट कर लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, भस्त्रिका प्राणायाम को समझते हैं। शीतली प्राणायाम और उज्जायी प्राणायाम को आपने समझ लिया होगा अच्छे से।
जैसे अब इसको किस प्रकार से करना है, जैसे लोहार की भांति क्रमशः क्रमशः, यानी क्रमशः का मतलब है जो प्रक्रिया बार बार दोहराई जाए या उसी क्रम से आगे बढ़ती जाए। सांस लेती है और निकालती है, बार बार सांस लेती बार बार निकालती है ना, ये ध्यान दें भस्त्रिका कैसे करना है। जैसे लोहार की भांति क्रमशः सांस लेती और निकालती है, उसी प्रकार से वायु का संचालन 20 बार, अब देखो यहाँ 20 बार बता रहे हैं, 20 बार करके कुंभक करके और फिर उसी प्रकार वायु का संचालन करें। जिस प्रकार लोहार की धोकनी यानी भौती क्रमशः सांस लेती है और निकालती है, उसी प्रकार से वायु का आप अपने नाक से संचालन करेंगे, यानी ना, नासिका छिद्रों से भरेंगे और करके कुंभक करें और फिर उसी प्रकार वायु का संचालन, उसी प्रकार वायु का संचालन करेंगे, यानी बार बार सांस लेंगे, बार बार निकालेंगे, जैसा ये करती है धोती भांति। इस प्रकार भस्त्रिका कुंभक तीन बार, तीन बार बताया है, मेन मेन पॉइंट नोट करें, तीन बार साधना करनी चाहिए। जो भस्त्रिका कुंभक की साधना करता है उसे रोग, उसे रोग और क्लेश नहीं होते हैं, किसी प्रकार के रोग और क्लेश नहीं होते हैं, प्रतिदिन आरोग्य बढ़ता है, वर्तमान रहता है। इतना इन्होंने बताया है। कितने लाभ बताए हैं कि उसे रोग यानी उसे किसी प्रकार का रोग और क्लेश नहीं होता है, प्रतिदिन आरोग्य बढ़ता है, यानी अगर किसी प्रकार का रोग अगर हो भी गया हो तो वो ठीक हो जाता है और वर्तमान रहता है। इतना उन्होंने बताया, थोड़ा सरल समझ लें व्याख्या में। इसको विद्यार्थियों अलग से आप नोट करेंगे। इतना तो घृण ऋषि के अनुसार है। यह अभ्यास शरीर, प्राण और मन को अधिक स्फूर्ति बना प्रदान करता है। अभ्यासी का व्यक्तित्व अत्यधिक संवेदनशील हो जाता है और वह उच्च दिव्य एवं सूक्ष्म तरंगों के प्रति अधिक ग्रहणशील होने लगता है। इस अभ्यास से दिन प्रतिदिन स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होता है और किसी प्रकार के रोग नहीं होते हैं। विद्यार्थियों, दोनों नासिकाएं खुली होनी चाहिए तथा उसमें श्वसन प्र, श्वास प्रवाह स्वतंत्र रूप से होना चाहिए। नाक में जमे श्लेष्मा को नेत्र के अभ्यास से दूर किया किया जा सकता है। लेकिन विद्यार्थियों, ये आप जो इसलिए बताया गया है, ये तो लाभ हो गया, और ये जो दोनों नासिकाएं खुली होनी चाहिए, यानी अगर आप के नाक में नोज़ के अंदर श्लेष्मा वगैरह जमा है तो आप ठीक से नहीं कर पाएंगे, इसलिए सबसे पहले उसको देर दूर करना चाहिए। यानी जैसे सर्दी जुकाम है तो आप भस्त्रिका प्राणायाम नहीं कर सकते हैं, दिक्कत होगी आपको करने में। आप सावधानियां नोट कर लें अलग से। यदि मूर्छा, चक्कर या अत्यधिक पसीना आने लगे। क्या क्या? मूर्छा, चक्कर या अत्यधिक पसीना आने आने लगे या वमन की इच्छा होने लगे। वमन मतलब उल्टी की इच्छा होने लगे, इसका अर्थ है कि अभ्यास सही ढंग से नहीं किया गया है विद्यार्थियों। बलपूर्वक श्वसन नहीं करना है, श्वास की गति नियंत्रित होनी चाहिए, चेहरे में विकृति ना आने दें और शरीर को बहुत अधिक नहीं हिलाना है। यदि इनमें कोई लक्षण परिलक्षित हो तो योग शिक्षक की सलाह से ही आपको करना है, ये ध्यान रखना है। और विद्यार्थियों, किसको नहीं करना है नोट करें पॉइंट द्वारा। उच्च रक्ता उच्च रक्तचाप यानी हाई बीपी, हृदय रोग, हार्निया, गैस्ट्रिक अल्सर, मिर्गी या भ्रम से पीड़ित व्यक्तियों को भस्त्रिका का अभ्यास नहीं करना चाहिए। फेफड़ों से संबंधित रोगों जैसे दमा, दीर्घकालिक ब्रोंगा ब्रोंकाइटिस आदि से पीड़ित व्यक्तियों तथा उन व्यक्तियों को जो यक्ष्मा से स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं, यानी यक्ष्मा का इलाज करवा रहे हैं, यह अभ्यास कुशल मार्गदर्शन में ही करना चाहिए। तो सावधानियां आपने नोट कर लिया होगा विद्यार्थियों। और <clears throat> थोड़ा सा एक पॉइंट लाभ आप नोट कर लें और कि अभ्यास विषाक्त तत्वों को दग्ध करता है तथा वात पित्त एवं कफ दोषों का निवारण करता है, फेफड़ों के वायु कोशों को खोलता है। तो आपने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा विद्यार्थियों भस्त्रिका प्राणायाम को। तो इसमें हमने समझा उज्जायी प्राणायाम, शीतली प्राणायाम, भस्त्रिका प्राणायाम। आगे हम समझेंगे भ्रामरी प्राणायाम और मूर्छा प्राणायाम, और आगे आने वाले वीडियो में केवली प्राणायाम को समझेंगे। तो आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। जहीं जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करें, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद विद्यार्थी।